हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मेरा channel new think new idea. मैं rupesh sharma। आज मैं जो आपके लिए टॉपिक लेके आया हूं उस टॉपिक का नाम क्लियर करता हूं कि उस टॉपिक को क्या बोला जा सकता है। सबसे पहले तो इस टॉपिक का नाम बताता हूं, जैसे कि निगेटिव लोगों को निगेटिव लोगों को इग्नोर कैसे किया जा सकता है। निगेटिव लोगों को इग्नोर करना सीखना है, तो उस चीज़ को कैसे कर सकते हैं, आज उसी चीज़ को क्लियर करूंगा और उसी चीज़ को बताऊंगा भी कि जैसे कि जो भी आपके लाइफ में या आपके अगल-बगल कोई भी निगेटिव इंसान है उससे कैसे दूर रहा जाए। ठीक है, तो इसी चीज़ को आज क्लियर करता हूं। अगर आप मेरे इस चैनल पर नए आए हुए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरा इंस्टाग्राम आईडी है rupeshsharma941 और फेसबुक पे फॉलो करना चाहते हैं तो फेसबुक आईडी है rupesh sharma। दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से डायरेक्ट मेरे को फॉलो कर सकते हो। ठीक है दोस्त, तो टॉपिक मैंने बता ही दिया कि टॉपिक क्या है आज का, और उस टॉपिक को अब मैं क्लियर करता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले तो मैं इस चीज़ को बताता हूँ कि जैसे कि आपके लाइफ में, ठीक है, आपके लाइफ में जो निगेटिव इंसान है उसको कैसे पहचान सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो इस चीज़ को बताता हूँ कि इस चीज़ से कैसे बचा जाए और कैसे इनसे दूर रहना भी सीखा जाए। आज मैं इन सभी चीज़ों को क्लियर कर दूंगा कि कैसे बचा जाए और कैसे इन लोगों से दूर रहा जाए, और मतलब अगर लाइफ में अगर कोई निगेटिव इंसान रहता है तो कितना प्रॉब्लम हो सकता है। आज मैं इन सभी चीज़ों को क्लियर करके बताऊंगा आपको। तो सबसे पहले नंबर तो मैं बताता हूं कि लाइफ में नेगेटिव इंसान आपको किस लेवल तक नेगेटिव कर सकता है, उस चीज को समझते हैं। ठीक है, सबसे पहले नंबर तो आप जहां पे रहते हो, ठीक है, आप जिस सोसाइटी में रहते हो, जिस इन्वायरमेंट में रहते हो, आप जिस सोसाइटी में जिस इन्वायरमेंट में रहते हो वहां का क्या पोजीशन है, कैसे इंसान रहते हैं, कितने परसेंट निगेटिव इंसान है, कितने परसेंट पॉजिटिव इंसान रहते हैं, आप जहां पर रहते हो क्लियरिफिकेशन आप कर पाओगे। ठीक है, आप बहुत ही अच्छे से उस चीज को पहचान पाओगे कि अगल-बगल कौन सा इंसान कैसा है। ठीक है, तो सबसे पहले नंबर तो इस चीज को क्लियर करता हूं कि इनसे दूर कैसे रहा जाए।
ठीक है, क्योंकि दोस्त अगर कोई सामने से आके तुमसे बात करेगा तो तुम उसको इग्नोर तो कर नहीं सकते हो। ठीक है, अगर सामने से तुमसे आके बात करता है या कुछ भी हाय हेलो करता है तो यार उसको इग्नोर करना थोड़ा इम्पॉसिबल लगता है। ठीक है, अच्छा भी नहीं लगेगा कि कोई सामने से आके बात कर रहा है तो उसको कैसे आप इग्नोर करोगे। ठीक है, तो इस चीज को मैं बताता हूँ कि यार इग्नोर मत करो। ठीक है, आपको इग्नोर करने का सबसे अच्छा जो idea होता है, बेस्ट idea, जो मैं जिस चीज को अप्लाई करता हूँ उस चीज को मैं बताता हूँ कि अगर किसी को इग्नोर करना है तो वहां पे कैसे आपको वर्क करना होता है। सबसे पहले नंबर बात तो कोई अगर आपको लगता है कि इंसान निगेटिव है, गलत है, ये हमेशा मेरे काम को उल्टा सीधा बोलता है या हर चीज का थिंक इसका गलत है, इससे बात करना ही गलत है, ठीक है, अगर वो बंदा तुमसे आके बात करता है ना, तो सबसे पहला नंबर जो काम होता है ना कि उसकी बातों का वो क्या बोलता है उस चीज का कोई रिस्पॉन्स ही मत करो तुम। ठीक है, जब तुम कोई रिस्पॉन्स नहीं करोगे, एक दिन आके बात करेगा, दो दिन बात करेगा, तीन दिन बात करेगा, लेकिन चौथे दिन वो खुद ही समझ जाएगा कि सामने वाले बंदे को मुझसे बात करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। ठीक है, क्योंकि यार दोस्त यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं ना, यहाँ पे मतलब कि कुछ परसेंट ऐसे इंसान है ना जो अंदर से अंदर से ही निगेटिव थिंक, निगेटिव थॉट होता है। ठीक है, तो जब निगेटिव थिंक होता है, निगेटिव थॉट होता है, तो वहां से कुछ भी अगर बाहर आता है, ठीक है, कुछ भी अगर बाहर आता है तो उस हर चीज निगेटिव होता है और निगेटिव डायरेक्शन में जाता है, और कोई भी क्वेश्चन हो, आंसर हो, कोई भी उस इंसान का रिस्पॉन्स हो, वो हमेशा गलत ही होगा। ठीक है, अगर जो इंसान अंदर से गलत है, जो मतलब उसका सोच, उसका थिंक सब कुछ गलत है, अगर उसको भगवान के सामने भी ले जाके खड़ा करोगे, वो भगवान को भी गलत ही बोलेगा और वहां से जो थिंक होगा उसका भी गलत ही होगा, उसका मेंटेलिटी, उसका सोच भगवान के अकॉर्डिंग भी गलत ही होगा। ठीक है, तो सबसे पहले नंबर तो इन सब चीजों को समझ लिया आपने कि मैं आपको क्या समझाना चाहता था। ठीक है, अब इस चीज के बारे में बताता हूं कि इनसे दूर कैसे रहा जा सकता है और इनसे दूर रहना आप सीखना और आप इस चीज को अप्लाई करना, क्योंकि यार लाइफ के अकॉर्डिंग मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज है, क्योंकि गलत चीजें हमेशा गलत ही रहती है। ठीक है, तो सबसे पहले नंबर तो इस चीज को बताता हूं कि एक निगेटिव इंसान आपको कैसे डिफेक्ट करता है।
ठीक है, क्योंकि अब इसमें इस चीज का मैटर नहीं होता है कि आप किसके अकॉर्डिंग निगेटिव हो रहे हो। आप अपने education के अकॉर्डिंग हो सकते हो, आप अपने फैमिली के अकॉर्डिंग, आप अपने जॉब के अकॉर्डिंग, बिजनेस के अकॉर्डिंग, रिलेशन के अकॉर्डिंग, एनीथिंग मोर देन कोई भी कंडीशन हो सकता है, कोई भी क्राइटेरिया हो सकता है, किसी के अकॉर्डिंग आप निगेटिव हो सकते हो। किसी के अकॉर्डिंग आपके माइंड में कोई गलत थिंक हो सकता है, कोई गलत सोच हो सकता है, ठीक है, कोई भी। क्योंकि यार सीधी सी बात है कि अगर आपके साथ कोई निगेटिव इंसान है ना, तो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम इस चीज का होता है ना कि जो निगेटिव इंसान होता है ना, आपको एक भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं बताएगा, आपको कम से कम पचास हजार एक्सक्यूज बता देगा कि आप इस काम को नहीं कर सकते हो। शायद उस बंदे ने इस काम को अपने लाइफ में कभी किया ही नहीं हो, फिर भी पता नहीं इतना सारा एक्सपीरियंस कहाँ से उसको आएगा और उस चीज का नहीं करने का जो एक्सक्यूज होगा आपका ढेर सारा भर देगा आपके पास, ठीक है। अगर आपका थिंक कितना भी पॉजिटिव है, कितना भी सही है, आपका मेंटेलिटी कितना भी सही है, लेकिन एक गलत इंसान जब आपके आपको निगेटिव करता है, अगर आप किसी काम को करने जा रहे हो, अगर दूसरा उस चीज को आकर निगेटिव करेगा तो कहीं ना कहीं हंड्रेड परसेंट नहीं ट्वेंटी परसेंट आप निगेटिव हो ही जाओगे, क्योंकि सामने वाले ने आपको पूरा निगेटिव किया, ठीक है। तो यार एक अच्छा काम भी अगर आपको लगता है कि काम मेरा सही है, मैं इस काम में फॉलोअप करूंगा, इस काम में मेरा सक्सेस है, फिर भी अगर कोई निगेटिव इंसान आके आपको इस चीज के बारे में एक्सक्यूज दिया, तो कहीं ना कहीं अगर आप उस काम को करने जा रहे हो तो स्टार्ट भी नहीं करोगे, ठीक है। तो सबसे ज्यादा जो प्रॉब्लम होती है एक निगेटिव इंसान की, जो आपको अच्छा करने से हमेशा रोकता है, हमेशा आपको रोकेगा ही रोकेगा, ठीक है। अगर वही, ठीक है, अगर वही कोई पॉजिटिव इंसान आपके लाइफ में रहता है, ठीक है, जिसका थिंक सही है, जिसका सोच सही है, जो अंदर से अच्छा ही सोचता है, क्योंकि लाइफ में हमेशा जो अच्छा सोचता है, अच्छा करता है, जिसका सोच सही है, वही कभी सक्सेस करता है, ठीक है। क्योंकि यार दुनिया में अगर तुम देखो, अगर इस दुनिया में देखोगे तो अच्छे इंसान बहुत मिलेंगे और बुरे इंसान उससे भी ज्यादा मिलेंगे, ठीक है। और कहीं न, सिंपल सी आप एक बात बताता हूँ कि जैसे कि एक डॉक्टर है, ठीक है, एक डॉक्टर के पास दो टाइप का इंसान आता है। डॉक्टर का तो काम है इलाज करना ना, डॉक्टर का काम है कि वो इलाज करेगा। बस दो इंसान आया, दोनों सेम कंडीशन है, डॉक्टर ने इलाज किया, एक इंसान ने डॉक्टर को थैंक्स बोला और एक इंसान ने डॉक्टर को डिसलाइक किया, तो उसे डॉक्टर का क्या मतलब है? कोई उससे, उस चीज से उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि डॉक्टर का वही काम है। क्योंकि डॉक्टर अगर अपना काम नहीं करेगा तो पेशेंट ठीक नहीं होगा, और पेशेंट उसको लाइक करता है या डिसलाइक करता है वो पेशेंट के ऊपर डिपेंड करता है, और पेशेंट की मेंटलिटी, थिंक, कैसा इंसान है और कैसा सोच है, उसके अकॉर्डिंग वर्क करता है। ठीक है, क्योंकि अच्छा इंसान है, अच्छा थिंक है, ऑलवेज उस चीज को लाइक करेगा। ठीक है, जो अंदर से निगेटिव है, गलत है, थिंक गलत है, उसका सोच गलत है यार, वो हमेशा किसी भी अच्छे काम को गलत ही बोलेगा। ठीक है, और हमेशा किसी ना किसी चीज को डिसलाइक करना, किसी की बुराई करना, यही करेगा। तो यार दोस्त, सबसे पहले नंबर चीज जो होती है ना कि आप जिस इन्वायरमेंट में रहते हो, आप जिस सोसाइटी में रहते हो, ठीक है, आपका एनवायरनमेंट कैसा है, आपका सोसाइटी कैसा है, आपका रिलेशनशिप कैसे इंसान के साथ है, आपका फैमिली क्या है, आपका फ्रेंड सर्किल क्या है, सबके अकॉर्डिंग पूरे इस चीज को वर्क करता है। इन सब एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। जैसा फ्रेंड सर्किल होगा, जैसा फ्रेंड होगा, जैसा फैमिली बैकग्राउंड होगा, उसके अकॉर्डिंग आपका माइंड सेटअप होता है, आपका सोच होता है, आपका थिंक होता है। ठीक है, अगर खुद कुछ करना है ना, खुद कुछ करना है तो हमेशा वैसे इंसान से दूर रहो जो तुम्हारे काम को, तुम्हारे वर्क को, तुम्हारे किए गए किसी भी काम को निगेटिव करता हो, या तुम्हें लगता है कि नहीं वो इंसान मैं अच्छा भी करता हूँ तो आगे निगेटिव ही बोलता है, तो उस इंसान को हमेशा दूर रखो। ठीक है, और कैसे करना है, कैसे उनसे दूर रहना है, सब कुछ मैंने इस वीडियो में क्लियर कर दिया और सब कुछ मैंने बता दिया। अगर दोस्त वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल पर नए आए हुए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। बस दोस्त आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नए कंटेंट, एक नए टॉपिक के साथ। बस आज इतना ही दोस्त, थैंक्स।